Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. मैं प्रियंका सिंह अपने यूट्यूब चैनल Priyanka botique में आप सभी का welcome करती हूँ। आज मैं आप लोगों को साड़ी का reuse करना दिखाऊंगी, कैसे reuse कर सकती हैं। तो मेरे पास ये है कॉटन मिक्स मिक्स साड़ी है, तो इससे मैं frock suit बनाने वाली हूँ, जो कि आप लोगों को भी स्क्रीन पे दिख रहा है। इस साड़ी से मैंने यही frock suit बनाया हुआ है। अगर इसकी कटिंग और सिलाई देखनी है तो आप लोग पूरी वीडियो देखिएगा। मैं इसी वीडियो में कटिंग और सिलाई की वीडियो पूरा शेयर करी हूँ, तो अगर इसकी सिलाई सीखने के लिए आप लोग पूरा वीडियो लास्ट तक देखिएगा। तो देखिए, इस साड़ी को मैंने डबल फोल्ड किया है, फिर उसके बाद मैंने ट्रायंगल शेप दिया है। आप लोग नाप अपने अकॉर्डिंग रख सकती हैं, जितना आपका नाप हो। तो मैं अपने नाप के हिसाब से बना रही हूँ। और इस तरह से रखने के बाद मैं इंची टेप को घुमाते हुए जा रही हूँ और इस तरह से निशान लगाते। <clears throat> तो देखिए, मैं लाइन को डार्क कर लेती हूँ, फिर इसी पर से इसकी कटिंग कर लेनी है। तो मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब ऊपर की साइड रह गया कमर की साइड, तो इसको मैंने साढ़े सात इंच पे निशान लगाया था। आप लोग को जितना चाहिए उस हिसाब से लगा लेना आप कर। तो इस तरह से इसको भी गोलाई में शेप देते जाना है और इसकी भी कटिंग मैंने कर ली है। तो देखिए, इसका घेर बन गया। सेम ऐसे ही इसकी अस्तर की भी कटिंग करनी है। तो अस्तर की कटिंग मैं बाद में करूँगी। इस कपड़े को मैंने रख दिया है। अब चोली की कटिंग कर लेती हूँ। तो देखिए, इस कपड़े को डबल फोल्ड किया, फिर उसके बाद मैंने इसको फोर फोल्ड कर लिया है। तो गले का निशान मैं ढाई इंच लगा रही हूँ और इसका जो कंधा है वो साढ़े चार इंच पे है। और शोल्डर, ये आर्म होल की गोलाई मैंने छः इंच पे लगाया था। नीचे की गहराई आप लोगों को लंबाई जितनी रखनी है चोली की रख सकती हैं। मैंने अठारह इंच रखा था और इस तरह से शेप दे दिया है। और मैंने जैसे निशान लगाया सेम ऐसे ही इसकी कटिंग कर लेनी है। फिटिंग का निशान मैंने इतना ज़्यादा कपड़ा इसमें मार्जिन में रखा है। आप लोग अपने जितना चाहें एक इंच, डेढ़ इंच, दो इंच रख सकती हैं। मैंने इसमें लगभग तीन इंच रखा है। तो देखिए, आंचल का मैं कहीं भी यूज करने वाली इसमें नहीं थी, तो मैंने उसको काट कर लगा दिया है अस्तर में। तो आंचल के कपड़े से ही मैं अस्तर इसमें बना दूँगी। और जो घेर का है कपड़ा, उसमें मैं रेड कलर का कपड़ा अलग से मंगाऊंगी, तो उसमें अलग से अस्तर लगेगा। या तो साटन का अस्तर लगाऊंगी या फिर कोई भी अच्छी सी फैब्रिक मंगाकर अस्तर लगा लूँगी। तो देखिए, अब आगे के गले की मैं कटिंग कर लेती हूँ।
तो आगे का गला मैंने साढ़े छः इंच रखा है। तो इस तरह से पान शेप देते हुए इसकी कटिंग कर लूँगी। इसमें कॉलर लगाना है इसलिए इसीलिए पीछे के गले की कटिंग मैंने नहीं करी है। और शोल्डर थोड़ा सा झुका दिया है मैंने, हाफ इंच एक्स्ट्रा कट कर दिया है, क्योंकि कॉलर जिसमें लगता है उसमें थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा कट कटता है। और जब कंधा झुक गया है तो इसका आर्म होल भी बढ़ाना पड़ेगा, तो दो इंच मैंने एक्स्ट्रा बढ़ा दिया है। तो देखिए ये मैंने एक पार्ट हटा दिया है और दूसरा कपड़ा मैंने इसके ऊपर रखा आगे के गले की कटिंग करने के लिए। तो देखिए जैसे निशान लगा है वैसे ही मैं इसके गले की कटिंग कर लेती हूँ। अब इसकी चोली की भी कटिंग हो गई और ये घेर भी हो गया। अब रह गया है बाजू की कटिंग। तो देखिए डबल फोल्ड किया है, उसके बाद फोर फोल्ड इसको भी किया है। मुझे इसका बाजू रखना है अठारह इंच, तो मैंने इस तरह से अठारह इंच पे निशान लगाकर बाजू का शेप दे दिया है। और स्केल की हेल्प से इस पर एक तिरछी लाइन बना लेनी है, अपने जैसे बाजू रहती है सेम वैसे ही। तो देखिए जैसे निशान लगाया था सेम वैसे ही मैंने इसकी कटिंग भी कर ली है। तो ये कपड़ा कट कर कंप्लीट हो गया है और इसका कॉलर का कपड़ा मैं सिलाई करते टाइम लगाऊंगी। तो देखिए ये जो है आगे खुला हुआ रहेगा, अम्ब्रेला जो घेर है वो आगे की साइड से ओपन रहेगा। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे तीन इंच मार्जिन सिल लेती हूँ, कपड़ा सिल लेती हूँ बॉर्डर की साइड। इस तरह से मैंने कपड़ा कट कर लिया है और जैसे सूट में ए लाइन बनाते हैं सेम ऐसे ही इसमें भी बनाना है। तो देखिए रेड कपड़ा मैंने जो था उसको सिल दिया है, इस तरह से ज्वाइंट हो गया है। इसके बीच में मैं अस्तर का कपड़ा रखी हूँ और इस तरह से गोलाई में इस पर सिलाई लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स देखिए इस पर सिलाई लग चुकी है पूरे गोलाई में और ये आगे का खुला हुआ भाग है और ऊपर चोली में मैं लगाऊंगी चैन। तो देखिए इस तरह से हो गया है ये कपड़ा। नीचे की साइड से इसे इस तरह से फोल्ड करके इसके घेर की सिलाई कर लें या फिर पीको करवा लें, आपको जैसा अच्छा लगे। और आगे की साइड देखिए मैं पट्टी लगा रही हूँ, सेम वही जिसमें जैसे बॉर्डर है साड़ी की उसी की मैं ऊपर की साइड भी पट्टी लगा रही हूँ। यहाँ पे मैं चैन अटैच करूँगी। तो इस कपड़े को मैंने उल्टी साइड रखा था, अब इसे पलटकर इस तरह से सीधी साइड पे मैं सिलाई लगा लूँगी। सेम ऐसे ही दूसरा भी पार्ट मुझे तैयार कर लेना है। तो देखिए ये दोनों पार्ट मैंने तैयार कर लिया है। अब इसमें चैन कैसे लगाना है वो भी बहुत ही आसानी से मैं बताती हूँ आप लोगों को। तो देखिए इस तरह से मैं यहाँ तक चैन लगाऊंगी। तो पहले मुझे एक कपड़ा लेना है, उस कपड़े को ऊपर की साइड इस तरह से सिल लेना है।
तो मैंने सिल लिया है। अब देखिए कपड़े को इस तरह से मैंने रख के यहाँ पे ज्वाइन कर लिया। अब आप चैन को इसके अंदर रख के आपको जितना बड़ा रखना हो अपना आगे की साइड एक्स्ट्रा रख लें चैन, और फिर उसको बाद में कट कर सकती हैं। तो इस तरह से मैंने बहुत ही आसानी से चैन लगा लिया है इसमें। और ये डिज़ाइन देखिए कैसे बनाना है, इस तरह से ट्रायंगल शेप में मोड़ना है, इसको एक बार फिर से मोड़ना है और इसको हाफ आधा साइड फिर से मोड़ देना है। इसी तरह से मैं कई सारे ऐसे बना लूँगी ट्रायंगल शेप का। इसको मैं बाजू की डिज़ाइन पे बनाऊँगी। तो देखिए इस तरह से इसको रखते जाना है। जैसे मैंने लाइन बनाया है ढाई इंच की दूरी पे बाजू में आगे की साइड, उसी लाइन पे मैं इस कपड़े को रखते हुए जा रही हूँ और इस पे एक सिलाई लगाते हुए जा रही हूँ। तो देखिए इस तरह से मैंने करने के बाद इस पे एक सिलाई और लगा लेती हूँ, फिर ये बाजू बनकर कंप्लीट हो जाएगा। इसका डिज़ाइन कैसा लगा आप लोगों को कमेंट करके बताना। तो देखिए ये बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी लगता है। तो ये बाजू बन गया है। इस पे जो ट्रायंगल शेप है इसका नोका है, इस पे मैं छोटी छोटी बीड्स लगाऊंगी, मोतियाँ लगाऊंगी इस पे। इस तरह से सुई नीडल की हेल्प से इस पे सारे पे मैंने मोती लगा दिया है। सेम ऐसा दूसरा ही दूसरा बाजू भी मैं रेडी कर लूँगी। तो देखिए मैंने एक शोल्डर इसमें ज्वाइंट कर दिया है, दोनों शोल्डर ज्वाइंट कर लेती हूँ। फिर उसके बाद मैं इसमें आप चाहें तो कॉलर लगाएं या फिर बाजू जो ज्वाइंट कर ले। तो पहले मैं कॉलर इसमें अटैच कर लूँगी। तो आपको कॉलर कितना आगे तक रखना है, मैं इसमें दो इंच आगे तक झुका कर रखूँगी। तो इसको आगे की साइड से मैं ओवल शेप दे रही हूँ, थोड़ा सा गोला शेप दे रही हूँ। तो इस तरह से हो गया है मेरा कॉलर। और बीच सेंटर पे मैंने इस पर एक कुटका लगाया है, कट लगा दिया है। और पीछे के गले पे भी बीच में एक कट लगाया था, निशान लगाया था। तो उसी पर रख के सेम ऐसे ही सिलाई कर लेनी है। अब दूसरी साइड भी मैं इस तरह से पकड़ के इसको अंदर की साइड मार्जिन को डालते हुए इस तरह से इस पर भी सिलाई लगा लेती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए कॉलर बन गया है। अब रह गया है स्लीव्स जॉइंट करना। तो आगे आर्म होल की साइड हाफ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा कट होता है, तो मैंने कट कर लिया है। और स्लीव्स में भी एक्स्ट्रा कपड़ा कट होता है हाफ इंच, तो उसमें भी मैंने कट कर लिया। तो अभी मैंने दोनों बाजू इसमें ज्वाइंट कर लिए हैं और इसको सीधी साइड से सिलाई लगा लिया है। अब इसे पलट के उल्टा कर लेती हूँ मैं। तो देखिए सीधी साइड पे मैंने सिलाई लगाया था, अब ये उल्टी साइड है, इस पर आप फिटिंग का निशान लगा लें और इस पर सिलाई लगा लें। तो ये मैंने फिटिंग का निशान लगा लिया है। अब जैसे निशान लगाया है सेम ऐसे ही इसकी सिलाई भी कर लेनी है। आगे जो चैन लगा है और नीचे जो घेर में ये बॉर्डर है उसको बराबर से रखते जाना है, थोड़ा सा भी दूरी इधर उधर नहीं होना चाहिए, बराबर से रखते जाना है और वहीं से पूरे गुलाई में घेर में सिलाई लगा लेनी है।
तो देखिए सिलाई लग चुकी है और ये बराबर एकदम आया है ऊपर से नीचे तक इसकी पट्टी। आप लोगों को इसकी सिलाई मैं बहुत ही आसानी से बता रही हूँ। तो देखिए नीचे इसका घेर है, अभी मैंने घेर भी सिल लिया है। तो फ्रेंड्स इसका फाइनल लुक देखिए कैसा लगा। अगर मेरी इसकी सिलाई अगर कटिंग अच्छी लगी हो तो आप लोग मेरी वीडियो सब्सक्राइब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें अपने फ्रेंड्स के साथ। जो भी कपड़ा सिलाई करती हूँ, जिनको नहीं भी आता है तो ये देखकर ऐसे आइडियाज़ मैं शेयर करती रहती हूँ saree reuse की। तो आप लोग मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मेरे चैनल पर लेडीज़ कपड़ों की कटिंग और स्टिचिंग होती है। तो फ्रेंड्स देखिए ये पहनने के बाद बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है और आगे से ये ओपन है। अगर आप लोगों को किसी और तरह की नए डिज़ाइन की frock suit की सिलाई देखनी है तो मेरे चैनल को सब सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि आप लोगों को कैसी वीडियो देखनी है, मैं कौन सी सिलाई की वीडियो लेकर आऊँ, तो मैं ज़रूर आप लोगों का रिक्वेस्ट पूरा करूँगी। तो आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। आप लोगों से मैं मिलूँगी फिर से नेक्स्ट वीडियो में। तो अभी के लिए bye bye, love you, take care.